तो जो यूजुअली Bloodline एंडिंग होती थी, आज वो उल्टा Bloodline के साथ हो गई है बिकॉज आज पटके गए हैं Solo Sikoa और जिमी ऊसो और वो भी शील्ड बॉम्ब के अंदर। So hello everybody and welcome back to new video. जो smackdown है वो आज का खत्म हो चुका है। बाय द वे smackdown के अंदर लग रहा है कि ऑस्टिन थ्योरी, कार्मेलो हेस, इन दोनों को रियल इंजरी हुई है, जो कि हम लोग नेक्स्ट वीडियो के अंदर बात करेंगे। लेकिन आज का smackdown का मेन इवेंट काफी बेहतरीन था और शो की जो एंडिंग हुई है वो थोड़ी और इंटरेस्टिंग हुई है, तो उसी के बारे में हम लोग इस वाले वीडियो में बात करेंगे। So without wasting any time let's begin this video. देखो हुआ कि शो की ओपनिंग के अंदर पहले निक ऑल्डिस, पॉल हेमन और Solo Sikoa जिमी इनको लेकर सेगमेंट होता है। हुआ क्या कि शो पे ओपनिंग के अंदर कार्मेलो हेस और ग्रेसन वॉलर का मैच होने जा रहा था। उससे पहले Bloodline आके अटैक करती है, शो को हाईजैक करती है, ये कहते हुए कि निक ऑल्डिस एक विलन है, वो जेम्स बॉन्ड बनने का ट्राई कर रहा है, इसलिए उसे रोमन का फेटल फोर वे मैच कैंसिल करना पड़ेगा। रिजल्ट क्या होता है, निक ऑल्डिस आते हैं, लेकिन निक ऑल्डिस इस मैच को कैंसिल नहीं करते, उल्टा वो एक मेन इवेंट अनाउंस करते हैं जहां पर Solo, Jimmy and Roman face करेंगे LA Knight, AJ Styles and Randy Orton का। पॉल हेमन ये कहते हैं कि भाई आज रोमन रेंस नहीं है तो रोमन तो कम्पीट नहीं करेगा। तो निक ऑल्डिस कहते हैं कि ठीक है भाई, अगर तुम्हें रोमन नहीं मिल रहा है तुम किसी और पार्टनर को ढूंढ लो, अगर पार्टनर नहीं मिलता है तो ये मैच एक हैंडीकैप मैच होगा। अब शो का मेन इवेंट होता है, पॉल हेमन बहुत ट्राई करते हैं, उन्हें कोई भी पार्टनर यहाँ पर नहीं मिलता है। इवेंचुअली होता क्या कि जो सोलो है पहले ही जब RANDY ऑर्टन के एंट्रेंस हो रही होती है उन पे आके अटैक वटैक कर देते हैं। तो ये मैच टू ऑन टू होता है बिकॉज स्टार्टिंग में ही जो सोलो है और जिमी है वो फेस करते हैं सिर्फ LA Knight और अपने AJ Styles का। मैच अच्छा खासा गया, लेकिन मैच की एंडिंग के अंदर थोड़ा लग रहा था ना कि Bloodline टेक ओवर करेगी। ऑल सडन वहां से RANDY ऑर्टन अपीयर होते हुए नजर आए। RANDY ऑर्टन आखिर में टैग लेते हैं, आरकेओ वगैरह सब लगाते हैं और उसके बाद Bloodline की यहाँ हार हो जाती है, RANDY ऑर्टन विक्ट्री हासिल करते हैं। इसके बाद हम लोग देखते हैं हल्के से डिस्प्यूट जो है वो LA Knight और AJ Styles के बीच में होते हैं। RANDY ऑर्टन उसमें Bloodline की पिटाई कर रहे होते हैं। इवेंचुअली आखिरी में तीनों टीम अप करते हैं और उसके बाद उठा के Solo Sikoa और जिमी ऊसो को एक एक करके शील्ड बॉम्ब लगाते हुए नजर आए। आई मीन बेसिकली सोलो को ही पड़ा बिकॉज एक ही टेबल था, वरना जिमी को ही पड़ जाता। लेकिन सोलो को आज एक शील्ड बॉम्ब पड़ा है जब LA Knight अपने कंधों पे उठाते हैं and Randy Orton AJ Styles के अंदर इस चीज को करते हैं सपोर्ट, और कुछ इस तरीके से आज का smackdown का शो एंड हुआ है। मतलब जनरली Bloodline ऐसा करती थी लोगों के साथ में डिस्ट्रॉय करना ऐसा वैसा, लेकिन आज नंबर्स गेम उल्टा पड़ गया। आज रोमन रेंस नहीं थे शो के ऊपर और कुछ इस तरीके से smackdown एंड हुआ। अब अगले हफ्ते देखना होगा क्या होता है smackdown के अंदर और WWE किस तरीके से चीजों को टेक ओवर करेगी जब हम लोग बढ़ेंगे रॉयल रंबल की तरफ, और स्पेशली रोमन का क्या रिएक्शन होने वाला है जब Bloodline पेटी एकदम भयंकर तरीके से। चलो by the way that is it for today video. अगर तुम्हें ये वाली वीडियो पसंद आई है वीडियो को नीचे लाइक करना। तुम्हारा क्या सोचना है smackdown के एंडिंग वाले शील्ड वाले बॉम्ब के रेफरेंस के बारे में। साथ ही में जो लोग चैनल के ऊपर नहीं हुए सब्सक्राइब नहीं किए सब्सक्राइब कर देना चैनल को और बेल नोटिफिकेशन को कर देना ऑन। मैं तुमसे मिलता हूँ आके नेक्स्ट वीडियो के अंदर बहुत ज्यादा जल्दी। Till then bye bye, take care.